Hello everyone, this is Indra Vikram, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम डिस्कशन करने वाले हैं railways के बारे में, यानी कि railways का डेवलपमेंट industrial revolution के दौरान कैसे हुआ। तो जब आप रेलवे शब्द सुनो, इसका मतलब ये नहीं कि हम भारतीय रेलवे के बारे में कोई बहुत ज़्यादा चर्चा करने वाले हैं। रेलवे मीन्स टू से कि how railway actually boosted the industrial revolution, किस तरीके से रेलवे ने औद्योगिक क्रांति को बूस्ट किया और रेलवे का विकास धीरे धीरे कैसे हुआ। इसके पहले वाले वीडियो में आपने कैनाल्स के बारे में पढ़ा था। तो जो कैनाल्स थी हमारी, जो नहरें थी हमारी, वो अभी तक मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन में इस्तेमाल हो रही थी, यानी कि सबसे जो सस्ता आवागमन का जो साधन था, ट्रांसपोर्टेशन का जो वे था, वो हमारी कैनाल्स थी। अभी वहाँ पे भी कुछ चैलेंजेस आने फेस होंगे, ठीक है, और उन्हीं चैलेंजेस की वजह से धीरे धीरे लोग रेलवे के तरफ मूव करेंगे। एक नया आप कह दो कि इनोवेशन होगा और वो इनोवेशन industrial revolution को नेक्स्ट लेवल पे लेके जाएगा। आप कह सकते हो कि जो industrial revolution का सेकंड फेज है ना, वो यहीं से शुरू ही होता है। industrial revolution का जो सेकंड फेज है वो यहीं से शुरू ही होता है रेलवे के बनने के साथ में। अगर रेलवे नहीं बनती तो शायद आप कह सकते हो कि थोड़ा सा और समय लग जाता, लेकिन उस समय को और कम कर दिया। और यही कारण होगा कि जब ब्रिटेन से आ, मतलब आ, लोग कंपनी लेके भारत आए और फिर जब अधिकार कर लिया भारत में, तो आप देख रहे हैं कि अंग्रेजों का शासन भारत में है, लेकिन सारी तकनीकें उस समय की जो ब्रिटेन में चलती थी वो अंग्रेजों ने भारत में भी ला दी। इसीलिए क्यों? क्योंकि यहाँ उनका जो इकोनॉमिक बेनिफिट था, इसी इकोनॉमिक बेनिफिट से ब्रिटेन का भी बेनिफिट जो है वो जुड़ा हुआ था। तो आप देखोगे कि रेलवे वगैरह का बहुत तेजी था। नाइनटीन सेंचुरी में आ, <clears throat> रेलवे का डेवलपमेंट एटीन सेंचुरी में वहाँ चल रहा है, नाइनटीन सेंचुरी में रेलवे आपके इंडिया में भी आ गई थी। और धीरे धीरे आप देख रहे हो कि कितने बड़े लेवल पर रेलवे का पूरा नेटवर्क इंडिया में डेवलप होगा। तो बहरहाल वो अलग चर्चा का विषय है। इसमें आते हैं railways emerged as new means of transportation, ठीक है, न्यू मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, इसका मतलब ये हुआ कि जो ओल्ड मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है हमारा, पुराना जो साधन है आवागमन का, वो थोड़ा सा रिलेवेंट नहीं रहा है ना, वो रिलेवेंट नहीं रहा, कुछ ना कुछ उसमें कमियां आ गई होंगी। हाँ जी, तो यहीं पर आपका आगे का एक्सप्लेनेशन छुपा हुआ है। It was not available throughout the year which canals. आपकी नहरें साल के हर समय उपलब्ध नहीं रहती थी, कुछ ना कुछ शॉर्टकमिंग्स देखो हर जगह रहती है। यहाँ पे भी एक शॉर्टकमिंग आ गई, और वो शॉर्टकमिंग क्या है कि थ्रू आउट the year, साल के प्रत्येक दिन जो है हर समय आप देखोगे तो ये अवेलेबल नहीं रहती थी, कैनाल्स अवेलेबल नहीं थी, तमाम चैलेंजेस होते थे उनके साथ में, ठीक है भाई। कभी ड्रॉट की सिचुएशन आ गई है, है ना, अब वाटर लेवल बहुत कम हो गया है, कई बार अननेसेसरी फ्लड की सिचुएशन आ गई है, ठीक है, वाटर लेवल ज़रूरत से ज़्यादा हो गया है, ठीक है।
<clears throat> कई बार जो आपके पैसेजेस होते थे उन पैसेजेस पैसेजेस में इंडस्ट्रियल वेस्टेज की वजह से, इंडस्ट्रियल जो डिस्कार्ड है, जो वेस्ट है, उसकी वजह से स्लम्स एरियाज बनते थे, कैनाल्स चोक हो जाती थी, ठीक है। अब वहाँ पर धीरे धीरे सफाई करो, चोक हो गई तो ठीक है, मतलब जैसे जैसे औद्योगिकरण बढ़ रहा है वैसे वैसे कैनाल्स के साथ में प्रॉब्लम आ रही थी। तो ये कैनाल्स के साथ में जो प्रॉब्लम्स आ रही थी इनको अब ठीक करना था एक्चुअल में, ठीक है। कैसे ठीक करेंगे? तो कैनाल्स की प्रॉब्लम्स को आप ठीक करोगे लेकिन बहुत लिमिटेड लेवल पर ठीक कर पाओगे। अब इंडस्ट्रियलाइजेशन को तो आगे बढ़ाना ही है आपको, तो अल्टरनेटिव देखना शुरू किया लोगों ने कि यार अल्टरनेटिव क्या है, ठीक है, जो ऐसा हो, थोड़ा सा सस्ता हो और तेज हो, है ना। तो दिमाग हमारा अपने प्रॉफिटेबिलिटी की तरफ ज्यादा जा रहा है। देखो हर एक कंडीशन में जो फायदा है उसकी तरफ, पूरा कैपिटलिज्म क्या है, विचारधारा है एक, देखो आइडियोलॉजी है, और विचारधारा जो है वो किधर भागती है, फायदे की तरफ भागती है, प्रॉफिट की तरफ भागती है। सो चीप एंड फास्ट, यानी रेलवे या जो भी मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन आए, अभी रेलवे ही आ रहा है, रेलवे इमर्ज हो रहा है धीरे धीरे, तो क्यों लोग इसको चाह रहे हैं, क्यों इसको प्रेफर कर रहे हैं, क्योंकि ये क्या है, सस्ता है और तेज है। या फिर जब वो कैनाल का अल्टरनेटिव ढूंढना शुरू करेंगे तो वो किस तरीके का अल्टरनेटिव चाह रहे हैं, वो एक ऐसा अल्टरनेटिव चाह रहे हैं जो सस्ता हो लेकिन फास्ट हो, कैनाल्स की तुलना में और ज्यादा फास्ट हो और थोड़ा सा सस्ता भी हो, ठीक है, <clears throat> दोनों चीजें कैरी कर सके। आप देखो कैनाल्स के साथ में थोड़ी सी प्रॉब्लम ये भी थी, गुड्स भी कैरी करती थी और <clears throat> passenger का भी अल्टरनेटिव था, लेकिन गुड्स ही ज्यादातर वो कैरी करती थी। आपने देखा शुरू में जब कैनाल्स बनी तो सिर्फ कोयला ले जाने के लिए ही बनी थी, लेकिन रेलवे में खास बात ये थी कि ये पैसेंजर्स को भी कैरी कर सकता था और गुड्स को भी कैरी कर सकता था, यानी कि व्यक्ति को भी और बाकी जो गुड्स हैं, ठीक है, जो सामान है, जो कमोडिटीज हैं, वस्तुएं हैं, ठीक है, व्यक्ति को भी और वस्तु को भी, दोनों चीजों को कैरी कर सकता था, ठीक है। तो ये बेहतर विकल्प के तौर पर उभर कर आ गया था, ठीक है। तो रेलवे एक्चुअली डेवलप होना शुरू होगा। रेलवे कैसे, इसका इन्वेंशन ही कैसे हुआ, एक्चुअली क्या होता था कि जो कोल फील्ड्स होती थी, कोल माइनिंग जहां होती थी, वहां पर कैनल्स के साथ साथ धीरे धीरे जब उस नियरेस्ट एरिया में <clears throat> आपके जो माइंस थी वहां से जब ट्रांसपोर्टेशन करना होता था, जैसे मान लीजिए कोयले का ही ट्रांसपोर्टेशन करना है, तो ट्रांसपोर्टेशन करने के लिए दिमाग लगाया कि भाई चलो पॉइंट ए से पॉइंट बी पे लेके जाना है और डिस्टेंस मान लो बहुत ज़्यादा नहीं, दो तीन किलोमीटर है, चार किलोमीटर है, पाँच किलोमीटर है महज, चलो मान ली। अब यहाँ पे क्या कर दिया हमने कि यार लोहे की पटरियां बिछा दो, दो ट्रैक बिछा दो और लोहे लोहे की जो ट्रैक है इसके ऊपर एक ऐसा कैरेज जैसा लगा दो, ठीक है, जिसमें व्हील्स लगे हों, ठीक है, ठीक, तो एक कैरेज जैसा लगा दो जिसमें व्हील्स लगे हो। तो ये आइडिया शुरुआत में जो आ रहा है वो इस तरीके से आ रहा है। अब इसमें आपने व्हील्स जैसा लगा दिया, अब इसको आप लुढ़का दो भाई, मतलब इसको आप मूव करके लेके जाओ। तो जितना आप बड़े साइज का कैरेज लगा देंगे उतना ज्यादा अमाउंट में आपकी जो वस्तुएं हैं यानी जो गुड्स हैं वो भर के और आप उसको पॉइंट ए से पॉइंट बी की तरफ ले जा सकते हैं। क्लियर है? तो ये आइडिया कहां से डेवलप होना शुरू हुआ? जब दो इन्वेंशंस को कंबाइन किया गया। ठीक है, कौन कौन से इन्वेंशन को? ये चीज पहले भी थी, इस तरीके के कैरेजेस पहले भी थे जिनमें आपके बल्कि एनिमल्स भी जो थे वो क्या, भाई कैरेजेस और वैगन या आप कह दो जो है ना घोड़े लेके जाते थे वो भी कैरेजेस ही होते थे। तो वहां पे ये एक तो पहले से चीज थी, ये भी बनने शुरू हो गई थी। जो ट्रैक है आयरन का वो बन ही रहा था। तो आयरन ट्रैक और हॉलेज, हॉलेज का मतलब यही हो गया ढोने वाली कोई चीज, ढुलाई में प्रयुक्त होने वाली कोई चीज। तो ये दो चीजें जो है जब कंबाइन कर दी गई तो इन्वेंशन बना किसका? रेलवे का। ठीक है, जिसमें दो चीजें कंबाइन है, एक तो ट्रैक कंबाइन है, वो रास्ता कंबाइन है जिसमें वो चलेगा, और दूसरी चीज उसमें एक आ, कोई चीज है जो आ, कैरी करने वाली, ठीक है, एक कैरेज है, एक वाहन है, एक गाड़ी जैसा है। तो ये जो चीजें हैं यही आइडिया लेके आ रही है रेलवे का। तो रेलवे का आइडिया आ गया भाई। अब रेलवे का आइडिया जब आ गया तो रेलवे का डेवलपमेंट होना शुरू हुआ। तो शुरू में हर एक चीज़ सिंपल रही, लेकिन जैसे जैसे उसमें लोगों का फोकस बढ़ा, एनर्जी का जो फ्लो है, आपका थॉट का जो फ्लो है वो इधर ही जाने लगा कि यार आप इसमें डेवलपमेंट करो, इनोवेशन करो, ताकि ये नेक्स्ट लेवल पे लेके जा सकें। तो नेक्स्ट लेवल पे लेके कैसे गए उसको? <clears throat> By the seventeen sixty seven आप देख रहे हैं एटीन सेंचुरी के सेकेंड हाफ में, एटीन सेंचुरी के सेकेंड हाफ में आप देख रहे हो कि रिचर्ड रेनल्ड्स करके पर्सन हैं जिन्होंने रेलवे का बेसिकली बनाया, आगे का जो सिस्टम है वो बनाया, सेट ऑफ रेल्स। ठीक है, तो कुछ रेल्स बनाई, आप देख रहे हैं, है ना, बेसिक इनिशियल सेटअप है, क्लियर है। <clears throat> और पर्पस था कि कोल ब्रुकडेल जो जगह है जहां पर कोयले की माइनिंग्स हैं वहां से कोयले को लेके जाना है आगे। क्लियर है? तो जहां भी रिक्वायरमेंट है, मान लीजिए आयरन इंडस्ट्री में रिक्वायरमेंट है या कहीं और पे रिक्वायरमेंट है, तो उस कोयले को वहां से आगे लेके जाना है। This was the purpose basically. Clear है? <clears throat> अब ये बड़ी चीज हो गई, देख रहे हो आप। तो यहाँ पे ये हो गया आपका हॉलेज और ये हो गया आपका ट्रैक, ये दो चीजें हो गई, इन दोनों को का कॉम्बिनेशन ही रेल कहलाता है। अब यहाँ पर रेनल्ड्स जो है उन्होंने शुरुआत में कुछ रेल्स के सेट बनाए, यानी कुछ गाड़ियों के सेट बनाए, ट्रैक और आपका हॉलेज यानी कि आपका जो ढोने वाला एक पीछे कैरेज लगा रहता था, ये देख रहे हैं आप। यहाँ पर बस इंसान बैठे हैं, शुरू में अभी सिर्फ गुड्स रखे हुए हैं इसमें, वस्तुएं रखी हुई हैं इसमें, ठीक है, गुड्स के अलावा कुछ भी नहीं। तो जब इसका फॉर्मेशन हुआ तो लोगों को लगा कि यार अब ये रेलवे जो है वो कैनाल से कई ज़्यादा गुना जो है वो बेहतर है, मच बेटर है, कई ज़्यादा गुना बेहतर है, ठीक है। The invention of railways took the entire process, as I said, जैसा मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपसे कहा कि रेलवे का जो इन्वेंशन था उसने औद्योगिक क्रांति को एक दूसरे कदम की तरफ या दूसरे स्टेज की तरफ, दूसरे पड़ाव की तरफ जो है वो मोटिवेट किया, प्रमोट किया, लेके गया, ठीक है। <clears throat> मतलब रेलवे नहीं आता तो आप मान के चलो कि जो क्रांतिकारी परिवर्तन हुआ पूरा, इसमें शायद और डिले हो सकता था, समझ रहे हैं, या शायद और चुनौतियां आ सकती थी जिनको अगर ये नहीं पूरी कर पाते तो शायद औद्योगिकीकरण जो आज हम पढ़ रहे हैं वो उतने बड़े लेवल पर नहीं पढ़ते, है कि नहीं। चलो सेवनटीन सिक्सटी सेवन में ये हुआ और इसके लगभग चालीस साल लगभग चालीस साल के बाद फिर क्या हुआ, अगले परिवर्तन हुए जब इनको खींचने के लिए इंजन का फॉर्मेशन हुआ, इंजन बनाया गया, ठीक है ना, क्योंकि अभी जो है ये बेसिकली <clears throat> बहुत बेसिक लेवल पर चलता था, ठीक है। अब इंजन बनेगा और ये इंजन जो है वो क्या करेगा, गाड़ी को आगे लेके जाएगा, दोनों, कौन सी, रेलवे की गाड़ी को भी और industrial revolution की गाड़ी को भी। चलो, सो कौन सा आ, कौन सा डेवलपमेंट हुआ, रिचर्ड ट्रेथविक है, अठारह सौ एक में रिचर्ड ट्रेथविक ने क्या बनाया, पफिंग डेविल बनाया। पफिंग डेविल मतलब, पफिंग का मतलब होता है देखो आ, पफ करना, मतलब मुंह से कुछ निकालना, ठीक है, फुफकारना जैसा। सो, इसे पफिड पफिंग डेविल बनाया क्योंकि आप देखते हैं जब ट्रेन चलती है तो ट्रेन चलेगी तो क्या करेगी वो, है ना, वो ह्यूज अमाउंट में जो चिमनी है वहां से धुएं का एमिशन होगा, ठीक है। So this is called puffing. और इसके साथ साथ ये, <clears throat> ये चलती भी कुछ इस तरीके से है, है ना, आ, उसका जो साउंड रहता है ट्रेन का, तो इनिशियल लेवल पर और ज़्यादा ये ऐसा चुक चुक वाला जो ट्रेन का साउंड है ना, जिससे हम फैमिलियर हैं बहुत ज़्यादा, तो कुछ उस तरीके से। तो पफिंग डेविल का नाम दिया और ये पफिंग डेविल जो है बनाया गया था बेसिकली कि ये जो कैरेजेस होते हैं जो बेसिकली है ना, इनको खींचा जाए। तो माइनिंग के आसपास जिन्हें आप कह दो कि बड़े बड़े ट्रक्स या बड़े बड़े कैरेजेस जो जिन पे खूब बल्क में कोयला भरा हुआ होता था, इनको खींचता था ये इंजन, ठीक है। अब यही इंजन रेलवे में बेसिकली है क्या भाई, आज के ज़माने में तो बोगियां लगी हुई है बहुत सारी पीछे जिन पे आप बैठ जाते हैं और इंजन खींच के लेके जाता है। बेसिकली इंजन ही तो है, <clears throat> ठीक है, पीछे कुछ भी लगा दो उसको खींच के लेके जाएगा, ट्रैक है ही सही, है ना। तो हॉलेज और आपका रेलवे ट्रैक, यही रेल है बेसिकली। अब इसमें शुरू में क्या हो रहा था, जो कैरेजेस लगी हुई थी, इन्हीं कैरेजेस को आप यहाँ पे कह रहे हो कि कोल माइन के आसपास जो ट्रक होते थे इनको खींचने के लिए रिचर्ड ट्रेविथिक ट्रेविथिक ने इसका इस्तेमाल किया, पफिंग डेविल का इस्तेमाल किया। ये माइन के आसपास जो बड़े हैवी कैरेजेस होते थे, ट्रक होते थे, उनको पुल करता था, उनको खींच के लेके जाता था। क्लियर है। आगे जाके इस इंजन में और रिफाइनमेंट्स किए गए, ठीक है। <clears throat> भाई कोयला इस्तेमाल किया जाएगा, कोयले को जलाया जाएगा और उसी कोयले को फिर आगे जलाकर जो है प्रेशर मैकेनिकल एनर्जी कन्वर्ट की जाएगी। मैकेनिकल एनर्जी जो है वो थ्रस्ट देगी पिस्टन को और आपका इंजन आगे बढ़ेगा, मूव करेगा, <clears throat> ठीक है। स्टीम इंजन पहले ही बन चुका है जेम्स वॉट का, तो वो यहाँ पे काम आ रहा है इन सारी चीज़ों को क्या करने के लिए। आपने पढ़ा था ना उस वीडियो में, याद होगा कि स्टीम का जो इंजन था जेम्स वॉट ने उसको पंपिंग डिवाइस से प्राइम मूवर बना दिया था। प्राइम मूवर का मतलब है कि वो अब चीज़ों को क्या कर सकता था, मूव कर सकता था। पहले तो सिर्फ वाटर पंपिंग के काम में आता था, बट अब वो मूव कर सकता था ना, तो वही चीज़ अभी इस्तेमाल हो रही थी यहाँ पे। अब और इन्वेंशंस होने वाले हैं, नए लेवल पर जाने वाला है। अठारह सौ चौदह के आसपास रेलवे के एक इंजीनियर थे जिनका नाम था जॉर्ज स्टीफेंसन, जिनका नाम आप सबने सुना है। रेलवे का नाम जब जब आएगा तो स्टीफेंसन का नाम आएगा। तो जॉर्ज स्टीफेंसन जो थे, इन्होंने एक लोकोमोटिव बनाया जिसका नाम था द ब्लचर, ठीक है। सो <clears throat> यहां से काम तेज हो गया, क्योंकि जो ब्लचर था it was much more powerful than the previous one. जो पहले के थे उनसे उनके तुलना में काफी ज्यादा पावरफुल था, ठीक है। और अब इस तरीके से कमर्शियली बड़े लेवल पर लॉन्ग डिस्टेंस आपके जो गुड्स का मूवमेंट है वो होने लगा, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्टेशन होने लगा पैसेंजर्स का और गुड्स का दोनों का। और ऑफिशियल मॉडर्न रेलवे जो है वो इस जॉर्ज स्टीफेंसन के ब्लचर के साथ में स्थापित हो गया। क्लियर है? चलो। <clears throat> और इस तरीके से रेलवे लाइन का कंस्ट्रक्शन शुरू हुआ। फर्स्ट रेलवे लाइन, पहली रेलवे लाइन जो होगी connected the cities of Stockton and Darlington, ठीक है। अठारह सौ पच्चीस में दो शहर हैं आपके जिसका नाम है स्टॉकटन और दूसरे का नाम है डार्लिंगटन। इन दो शहरों के बीच में लगभग इनके बीच का जो डिस्टेंस था that was nine miles, ठीक है। <clears throat> ये डिस्टेंस लो है चौबीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से कवर किया गया, ठीक है, दो घंटे में, यानी नाइन माइल्स जाने में कितना लग गया, दो घंटे लग गया। तो पुराने समय में आपको ये पता है कि मील जो होती थी ये डिस्टेंस को मेजर करने की जो है वो यूनिट होती थी, इकाई होती थी। आज भी हम सामान्य बोलचाल की भाषा में किलोमीटर तो ज़्यादा आम हो गया है, लेकिन हम माइल्स का भी प्रयोग करते हैं कई बार, ठीक है। सो टू आवर्स, दो घंटे में नौ माइल जो है इन्होंने कवर किया और जो डिस्टेंस थी चौबीस किलोमीटर पर आवर के हिसाब से थी। क्लियर है? <clears throat> अब आगे जाके जब आप देखोगे तो इसमें और रिफाइनमेंट्स होने वाले हैं, और इन्हीं रिफाइनमेंट्स के साथ में इन्हीं रिफाइनमेंट्स के साथ में ये और कम समय में और ज़्यादा डिस्टेंस कवर करेगी, ठीक है। Next railway line connected Liverpool and Manchester, दो बहुत इंपॉर्टेंट कमर्शियल सिटीज़ हैं लिवरपूल और मैनचेस्टर, ठीक है। तो दो महत्वपूर्ण शहरों को कनेक्ट किया आपकी रेलवे लाइन ने, पहली है लिवरपूल और दूसरी है मैनचेस्टर अठारह सौ तीस में, क्लियर है। और अब आपका जो स्पीड है वो तीस से पचास माइल्स पर आवर के आसपास, यानी जो पहले चौबीस हाईएस्ट स्पीड में कवर कर रहा था डिस्टेंस, वो डिस्टेंस अब जो है thirty to fifty mile per hour, बीच में थर्टी होगा, थर्टी से अब फिफ्टी माइल्स पर आवर की स्पीड से आपका जो इंजन है वो भाग पा रहा है, ठीक है। तो ये अपने आप में पर्याप्त है, अपने आप में सफिशिएंट स्पीड है, पर्याप्त स्पीड है, ठीक है। उस समय के लिए तो और ज़्यादा अच्छी स्पीड है। चलिए अठारह सौ तीस के आसपास आते आते कैनाल्स का जो इस्तेमाल है वो और ज़्यादा चुनौतीपूर्ण हो गया। पहले तो चुनौती थी ही, लेकिन लोग फिर भी इस्तेमाल करते थे, लेकिन अब जो है वो रेलवे की तरफ जैसे जैसे इंक्लिनेशन बढ़ना शुरू हुआ वैसे वैसे लोगों ने कैनल्स में और ड्रॉबैक्स जो है वो देखने शुरू कर दिए। ड्रॉबैक्स तो पहले भी थे, बट खर्च जो होता था वो उसमें, उनके मेंटेनेंस में, चीज़ों की सफाई करने में, जो रास्ते चोक होते थे उनकी सफाई करने में, ठीक है, इन सब में खर्च होता था। लेकिन अब वही लोगों को बर्डन देखने लगा। क्यों? क्योंकि उनके पास अल्टरनेटिव आ गया था। तो उनके पास अल्टरनेटिव आ गया तो अब उन्हें लग रहा है कि यार कैनल्स का मेंटेनेंस करना, कैनल्स के रास्ते की सफाई करते रहना, और जो एक्सट्रीम क्लाइमेटिक कंडीशंस हैं उस दौरान थोड़ा बहुत फिर बिजनेस को रोकना, तो ये बड़े चैलेंजेस हैं। अब जब रेलवे ऑल वेदर है तो क्यों ना जो रिसेंट टेक्निक है उसका इस्तेमाल किया जाए, क्लियर है। तो अठारह सौ तीस के आसपास कैनल्स में और बहुत भारी भरकम प्रॉब्लम्स आने शुरू हो गए, जैसे कंजेशन ऑफ वेसल्स, ठीक है। तो अब जैसे मान लो क्या होता था कि अब ये रास्ता बनाया गया है, अब ये रास्ता शुरुआत में जब बनाया गया होगा पचास साल पहले, साठ साल पहले, ठीक है, धीरे धीरे क्या हो रहा था, ज़्यादा बड़े अमाउंट में गुड्स को ले जाने की ज़रूरत पड़ रही थी। अब जब ज़्यादा बड़ा कैरेज आप बना दोगे तो ये उस रास्ते में फंस जाता था, वो वेसल निकल ही नहीं पाता था, ठीक है। तो उनके लिए ये सकरा पड़ रहा था। और अगर आप छोटा वेसल बनाओगे, छोटा आ, कैरी करने वाला जो वाहन है बनाओगे, तो फिर वो आपकी नीड पूरी नहीं कर पाएगा, जो रिक्वायरमेंट है वो रिक्वायरमेंट पूरी कर नहीं पा रहा। तो इस तरीके से या तो वो जो वेसल्स लाने का, ले जाने का रास्ता होता था वो ही सकरा पड़ने लग गया इन लोगों को, ठीक है। फ्रॉस्ट, अच्छे खासी ठंड के दौरान आपको ही पता है कि मतलब नदियां ही जम रही हैं वहां पे, है ना, और ऊपर से धुआं हो रहा है वहां पे, धुआं का मतलब वो कोहरा जैसे कहते हैं, है ना, फ्रॉस्ट हो रहा है वहां पे अच्छा खासा, जिसमें विजिबिलिटी बिल्कुल नहीं है। अब ये बहुत बड़ा रिस्क होता था लेके जाना उसको, ठीक है, वाटरवेज के थ्रू। <clears throat> फ्लड और ड्रॉट आ जाते थे कई बार, ठीक है। तो कई बार इतना पानी आ गया कि भाई तैरना ही मुश्किल है, कई बार पानी ही नहीं है तो तैरेंगे कहाँ पे, मतलब फ्लोट कहाँ पे करेंगे। फ्लोट का मतलब है आपका जो वेसल है, आपके जो जिसमें भी आप ऑब्जेक्ट्स लेके जा रहे हैं वो किसमें फ्लोट होगा। तो ये प्रॉब्लम्स आ रही थी वो आपके कैनाल्स में। और प्रॉब्लम ऐसा नहीं था कि पहले नहीं थी, प्रॉब्लम पहले भी थी, लेकिन पहले लोगों के पास ऑप्शन नहीं था तो वो इन्हीं इनको ओवरलुक कर देते थे कि अच्छा ये प्रॉब्लम आएगी तो फिर देखा जाएगा, फिर कुछ ना कुछ सॉल्यूशन निकाला जाएगा। बट अब चूंकि अल्टरनेटिव डेवलप हो रहा था, ठीक है, so railway now appeared as a convenient alternative. ये एक बहुत आरामदायक अल्टरनेटिव के तौर पर उभर के आया। लोगों को लगा कि चलो भाई अभी इसका इस्तेमाल करो क्योंकि ये ज़्यादा बेटर है और चीप भी है, फास्ट भी है, ऑल वेदर कनेक्टिविटी देता है, और आपका जो कैनाल है ये बहुत चैलेंजिंग है, ठीक है। वेदर के एक्सट्रीम होने पर कंडीशंस जो होती हैं इसकी ख़राब हो जाती हैं, इस वॉट इस ट्रांसपोर्टेशन की ख़राब हो जाती हैं, मेंटेनेंस जो है वो है ही सही। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए रेलवे के ऊपर काम होना शुरू हुआ तेज़ी से, और रेलवे धीरे धीरे आप देखोगे कि मेन मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, मैंने कहा ना कि नेक्स्ट लेवल पे लेके जा रहा है, तो सबसे इंपॉर्टेंट ट्रांसपोर्टेशन के तौर पर उभर कर आएगा, ठीक है। आवागमन का सबसे महत्वपूर्ण साधन जो है वो बन जाएगा आपका रेलवे। अठारह सौ तीस से अठारह सौ पचास के दौरान, बिटवीन ट्वेंटी इयर्स, इन बीस सालों के दौरान छह हज़ार माइल रेलवे जो है वो बिछाए गए, रेलवे ट्रैक बिछाए गए। आप देख रहे हो इतना तेजी से आपका कैनाल्स का डेवलपमेंट नहीं हुआ था। कैनाल्स का डेवलपमेंट होने में भी आप देख रहे हो कि साठ सत्तर साल लग गए थे, है ना, दो पार्ट्स में आपने डिवाइड किया था। लेकिन यहाँ पर आप बीस सालों के अंदर में ही छह हज़ार माइल्स का रेलवे ट्रैक डेवलप कर रहे हो। सो, आपने देखा कि कितनी तेजी से जो गुड्स का मूवमेंट होता था वो मतलब और डबल्ड हो गया होगा, ट्रिपल्ड हो गया होगा, चार गुना क्वाड्रुपल्ड हो गया होगा या उससे भी ज़्यादा हो गया होगा। और उसने उसी रेशियो में प्रोडक्टिविटी को भी बढ़ाया होगा, उसी रेशियो में उत्पादकता को भी बढ़ाया होगा, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। जिस तरीके से कैनाल मेनिया शब्द हमने इस्तेमाल किया था कि जो आपकी कैनाल्स हैं उनके लिए लोग पागल हो गए, उसी तरह रेलवे मैनिया का भी टाइम है, या आप कहते हैं, ठीक है, मतलब रेलवे के लिए भी दीवानगी हो गई लोगों के जहन में, लोगों के दिमाग में कि रेलवे का डेवलपमेंट किया जाए। This is the advance, cheapest and the fastest way of transportation. इसको दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। अठारह सौ तेईस से सैंतीस के आसपास जब कम, इसे आप कह सकते हैं कि शुरुआती दौर है, तो चौदह सौ माइल्स के आसपास का जो एरिया है, है ना, लगभग आपके तेरह चौदह सालों में चौदह सौ माइल्स के आसपास का जो एरिया है वो उसका डेवलपमेंट हुआ। इसे लिटिल रेलवे मैनिया कहा जाता है। लेकिन उसके बाद <clears throat> बहुत कम समय में, लगभग महज तीन सालों में नौ हज़ार पाँच सौ माइल्स, नौ हज़ार पाँच सौ माइल्स का जो आ, रेलवे ट्रैक है वो डेवलप हो रहा है। That is called the bigger railway mania. इसे हम बिगर रेलवे मैनिया कह रहे हैं सिर्फ इसी वजह से, क्योंकि तीन साल में आप देख रहे हैं, तीन साल में लगभग नौ हज़ार पाँच सौ माइल्स का रेलवे ट्रैक डेवलप हो रहा है। It means <clears throat> आप एवरेज निकाल लो, है ना, तो लगभग तीन हज़ार के आसपास जो है वो प्रति ईयर, है ना, इससे इससे कहीं ज़्यादा गुना, जस्ट डबल से, ठीक है ना, इसके जस्ट डबल से थोड़ा सा ज़्यादा ही। तो इस रेशियो में जो रेलवे का डेवलपमेंट होगा आप देखोगे इसी के आसपास। यहाँ जब बिगर मैनिया है रेलवे का फेज, हिंदुस्तान में रेलवे जाएगा यहाँ से, है ना। हिंदुस्तान में रेलवे का डेवलपमेंट यहीं से जा रहा है और कहीं और से नहीं जा रहा है, आप देख रहे हैं, ठीक है ना। Vast amount of coal and iron was used. जैसे जैसे रेलवे का डेवलपमेंट होगा, आपको भी पता है कि शुरू में हमारा जो इंजन काम कर रहा है रेलवे में, ये जो इंजन है, ठीक है, ये क्या करता था, ये कोल का इस्तेमाल करेगा। आपको ये बनाने के लिए इसके जो पार्ट्स हैं रेलवे के, आयरन की ज़रूरत पड़ेगी। तो दोनों चीज़ें आप ध्यान रखिएगा। यहाँ पर कोल और आयरन की जो हम बात कर रहे हैं, तो ट्रांसपोर्टेशन भी कोल और आयरन का और मैनिफोल्ड होगा, क्योंकि इसी कोयले का जिसका इस्तेमाल किया जाता था आपके रेलवे को चलाने में, इसी कोयले का ट्रांसपोर्टेशन भी तो किया जाता था। एक जगह से दूसरे जगह भारी मात्रा में कोयला जो है वो स्थानांतरित किया जाता था जहां भी जरूरत होती थी। मान लीजिए आयरन या किसी और दूसरे इंडस्ट्री में रिक्वायरमेंट है, ठीक है, या किसी दूसरे पर्पस के लिए उसकी रिक्वायरमेंट है, तो ये ट्रांसपोर्टेशन जो होता था कोल का, ये किसके थ्रू होता था, रेलवे के थ्रू होता था। साथ साथ ह्यूज अमाउंट में कोल का कंजम्पशन भी होता था। कंजम्पशन तो हो गई ना। आपको स्टीम पावर जो है वो हमने बात करी थी कि स्टीम पावर कैसे काम करती है, याद होगा आपको उस वीडियो में, और कोल कैसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। भाई कोल को आप हीट करोगे ना अच्छे खासे टेम्परेचर पे, तो कोल मतलब वाटर को आप हीट करोगे ना यहाँ पे अच्छे खासे अमाउंट में, तो कोल का भी सेम वही रोल हो रहा है। कोल एज अ फ्यूल इस्तेमाल होता था railways को आगे बढ़ाने के लिए। क्लियर है? <clears throat> तो फ्यूल शुरुआत में कोयला ही होता था, तभी तो अच्छे खासे अमाउंट में फिर जो है वो धुआं वगैरह निकलता था, है कि नहीं। कार्बन एमिशन दुनिया में कहाँ से बढ़ा है, यही ना, ये जो शुरुआत में जितना भी आपका ये जितने ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं, कार्बन कार्बन और ये सब एमिशन यही इन्हीं की वजह से हुआ, ठीक है। <clears throat> उस ज़माने में आ, तो और ज़्यादा लोगों को आइडिया नहीं था, तो बेधड़क फ़ायदा कमाने के चक्कर में काम करते चले गए। चलो, <clears throat> so vast amount of coal and iron was used, employed large number of workers.
सबसे ज़्यादा अमाउंट में वर्कर्स भी एम्प्लॉय हुए तमाम मेंटेनेंस के लिए, है कि नहीं। रेलवे आज देख लो आप इंडिया में, दुनिया भर में रेलवे अलग डिपार्टमेंट ही बन गया अब तो, बाकायदा रेलवे मिनिस्ट्री और सब कुछ, क्योंकि रेलवे का इतना सारा काम है। आज भी फ्रेट जो है उसको कैरी करने यानी माल ढुलाई में, और इसके अलावा पैसेंजर कैरी करने में यानी व्यक्तियों की ढुलाई करने में इस्तेमाल हो रहा है, है कि नहीं। दिन भर लाखों की संख्या में लोग मूव कर रहे हैं। उस ज़माने में बहुत लिमिटेड लेवल पर होता था, तो लिमिटेड लेवल पर भी पैसेंजर तो कैरी होते ही थे, गुड्स तो कैरी होते ही थे, तो इनके मेंटेनेंस के लिए लोग चाहिए ही होंगे, ठीक है। चलो, और जैसे जैसे रेलवे बढ़ा, ना सिर्फ उसने एम्प्लॉयमेंट दिया लोगों को, ना सिर्फ उसने इकोनॉमी बढ़ाई, मतलब एम्प्लॉयमेंट तो जनरेट कर ही रहा है, जनरेटेड एम्प्लॉयमेंट, ठीक है। इसके अलावा बड़े पैमाने पर आ, आपके आ, जो ये है इकोनॉमी, इकोनॉमी को बूस्ट कर रहा है, ठीक है, इकोनॉमी को बूस्ट कर रहा है। इसके अलावा boosted activity related with construction and public work, धीरे धीरे कंस्ट्रक्शन और पब्लिक वर्क की एक्टिविटीज़ को भी, क्योंकि अब बहुत बड़े लेवल पर हर तरीके का सामान आ जा सकता था एक जगह से दूसरी जगह पर, रेलवे से उसको बहुत द्रुत गति से, तेज़ी से उसको पहुंचाया जा सकता था, तो कंस्ट्रक्शन वर्क भी तेज हो गया, ठीक है। इसके अलावा रेलवे के आ, रुकने और उसको पर्टिकुलर जगह पर इंजन रोकने, स्टेशंस, ये वो है ना, इससे रिलेटेड पब्लिक वर्क बढ़ना शुरू होगा, क्योंकि अब स्टेशंस की रिक्वायरमेंट होगी ना भाई। एक पर्टिकुलर पॉइंट ए से रेलवे चलेगा, पॉइंट बी पे पहुंचेगा, पॉइंट सी पर वहाँ से जाएगा, फिर पॉइंट डी पर, तो इसके लिए तमाम अब ए पर एक स्टेशन बनेगा, बी पे स्टेशन, सी पे स्टेशन, डी पे स्टेशन बनेगा। तो इससे क्या होगा, अलग अलग लेवल पर आपको पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट, पूरा रेलवे डिपार्टमेंट ही बन गया ना, इनके मैनेजमेंट के लिए और एम्प्लॉयज़ आएंगे, और एक अच्छे खासे अमाउंट में गवर्नमेंट ने कंस्ट्रक्शन वर्क करना शुरू कर दिया, ठीक है। Most of the England had been connected by railway eighteen fifteen, अठारह सौ पचास के आसपास, अब इंग्लैंड खैर बड़ा भी कितना है, लेकिन फिर भी अठारह सौ पचास के आसपास आते आते उन्नीसवीं शताब्दी का फर्स्ट हाफ जो है, उन्नीसवीं शताब्दी का फर्स्ट हाफ कंप्लीट होते होते पूरा इंग्लैंड जो है, पूरा तो नहीं कह सकते लेकिन ज़्यादातर इंग्लैंड जो है, मैक्सिमम इंग्लैंड जो है वो रेलवे से कनेक्ट हो चुका था, ठीक है। और आप देख रहे हैं बहुत कम सालों में इधर रेलवे से आधे ज़्यादा इंग्लैंड कनेक्ट हो रहा है, उधर अठारह सौ तिरेपन में रेलवे इंडिया में आ जा रहा है और रेलवे लाइन इंडिया में धमाल मचाने के लिए शुरू है। उसका कारण सिर्फ एक ही था कि ब्रिटेन में जो इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी होगी वो जा कहाँ से रही, भारत से जा रही। तो उनके जो इकोनॉमिक इंटरेस्ट्स हैं, उनके जो आर्थिक <clears throat> लाभ हैं, फ़ायदे हैं, वो यहीं से तो मोटिवेट हो रहे हैं। तो रेलवे बनाओ ताकि कच्चा माल भारत के जगहों से निकाला जा सके, उसको जगह जगह पर पहुंचाया जा सके, वहां से जहाज़ों में भर के ब्रिटेन लेके जाया जा सके। तो ये पूरी कहानी जो है आप रिलेट कर सकते हैं यहाँ से कि कैसे इंडिया में भी रेलवे का जो डेवलपमेंट है वो बूस्ट कर रहा होगा। बहरहाल ब्रिटेन के कैनाल्स और रेलवे के डेवलपमेंट की कहानी और उसका कंट्रीब्यूशन industrial revolution में आपको समझ आ गया होगा, ऐसी मैं आशा करता हूँ। तो बने रहिए magnet brains के साथ। Thank you.